Manoj Sinha ji, पिछले एक साल में, एक साल से कुछ अधिक हुआ है एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370। हमने तीन एलजीज देखे हैं। पहले सतपाल मलिक जो पूर्व गवर्नर थे, कुछ समय वो रहे, फिर वो हटे, मुर्मू जी आए, अब आप आए। कहीं ना कहीं ये एक, जिसको मैं कहूँगी कि एक एक एक्सपेरिमेंटल अभियान सरकार चला रही है, ऐसा ऐसा लगता है कि श्योर नहीं है। ये कई लोगों का इसमें क्रिटिसिज्म रहा है। आप इसको कैसे देखते हैं?
एक बात मुझे लगता है कि सतपाल मलिक साहब यहाँ गवर्नर थे। जब ये यूटी बना तो सबके मन में यह स्पष्ट रहा होगा कि अब वो दूसरी जगह कहीं जाएंगे गवर्नर बन के। दूसरी बात, मुर्मू साहब यहाँ एलजी के रूप में आए और मैं कहना चाहता हूँ कि कई बहुत ही अच्छे इनिशिएटिव मुर्मू साहब ने यहाँ शुरू किए। भारत सरकार की योजनाओं को लागू करने की कोशिश की, लैंग्विशिंग प्रोजेक्ट्स कैसे पूरा हो इसके लिए एक नया काम उन्होंने शुरू किया। और मुझे लगता है कि मुर्मू साहब के एक वर्ष के कालखंड में कोविड ने भी काफ़ी कामों को प्रभावित किया, लेकिन मुर्मू साहब ने बहुत ही अच्छा काम किया है और मैं उस काम को आगे बढ़ाऊंगा।
आज भी जम्मू और कश्मीर में इंसर्जेंसी और टेररिज्म के चैलेंजेस शायद उतने ही पीक पे हैं जितने पहले भी रहे हैं। ये टेररिज्म और इंसर्जेंसी और बॉर्डर पे जो हमारी पाकिस्तान के साथ कॉन्फ्रंटेशन की सिचुएशन रहती है, इसके बारे में हम क्या कहेंगे कि ये आने वाले समय में कुछ कम होने के आसार भी नजर आते हैं या नहीं?
देखिए, अगर स्टेटिस्टिक्स स्टेटिस्टिक्स को आप एनालाइज करेंगी तो आप खुद पाएंगी कि पहले की तुलना में मिलिटेंसी रिलेटेड इंसिडेंट्स बहुत कम हो गई। अगर किलिंग्स को देखेंगी तो वो भी पहले से ड्रास्टिक गिरावट इसमें आई। हाँ, और सिक्योरिटी फोर्सेस का काफ़ी अपर हैंड है। दूसरी बात, जम्मू कश्मीर पुलिस, आर्मी और सेंट्रल आर्म फोर्सेस के बीच बहुत ही बेहतर तालमेल स्थापित हुआ है। और अभी आपने देखा होगा दो घटनाओं के बारे में, एक अभी नगरोटा में कुछ आतंकवादी पकड़े गए, अभी पुंछ में कुछ दिन पहले हमारा पड़ोसी देश यहाँ के डेमोक्रेटिक प्रोसेस को डिस्टर्ब करना चाहता था, तो इतने चौकन्ने हैं हमारे जम्मू कश्मीर पुलिस और फोर्सेस और आर्म फोर्सेस के लोग कि कोई अवसर उनको नहीं मिल पा रहा है। और मुझे लगता है कि पहले से काफ़ी सुधार हुआ है। तमाम पड़ोसी की कोशिशों के बावजूद उसे सफलता नहीं मिल रही है और हम ये इंश्योर करेंगे कि टेररिज्म मुक्त जम्मू कश्मीर भी शीघ्र देश के लोग देख सकें।
वैली के जितने नेता हैं उनका कहना है इसको आगे ले जाने के लिए, इस सपने को साकार करने के लिए पाकिस्तान से बातचीत करनी ज़रूरी है। क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान से बातचीत करके कोई हल निकल पाएगा?
मुझे लगता है कि देश का विदेश मंत्रालय इन बातों पर बेहतर राय दे सकेगा, लेकिन अभी जो स्थिति है पड़ोसी देश की, मैं नहीं मानता हूं कि किसी बातचीत की जरूरत है।